नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है कबूत्र का घोसला एक बार गोतम बुध साम के समय कुटिया के बाहर सिस्यों के साथ बैठे थे तबी वहाँ एक कबूतर का जोड़ा उड़ता हो आ गया उन्हें देखकर महात्मा बुध को एक कहानी याद आई और उन्होंने सिस्यों को कहानी सुनाना सुरू किया एक पेड़ पर एक कबूतर और कबूतरी रह दे थे कुछ समय बाद कबूतरी ने उसी पेड़ की टहनी पर तीन अंडे दिये एक दिन कबूतर और कबूतरी दो पहर के समय खाना ढूंडते वे कुछ दूर निकल गए तभी कहीं से एक लोमडी आ गई वह भी भोजन की तालास में पेड पर चड़ी जहां उसे कबुत्र के अंडे मिल गए और वो अंडों को खा गई जब कबुत्र का जोड़ा वापस आया तो अंडे न पाकर बहुत परिसान हो गया दोनों को बहुत बुरा लग रहा था उनका मन तूट सा गया तभी कबुत्र ने निश्चे किया कि अब वह घोसला बनाएगा ताकि फिर कभी उसके अंडे कोई न खा जाई कबुत्र ने अपने निर्णे अनुसार तिन के इकठे करके घोसला बनाना सुरू किया पर उसे एहसास हुआ कि उसे तो घोसला बनाना आता ही नहीं तब उसने मदद के लिए जंगल के दूसरे पक्षियों को बुलाया सभी पक्षी उसकी मदद के लिए आ गए और उन्होंने कबुत्र के लिए गोंसला बनाना सुरू किया पक्सियों ने अभी कबुत्र को सिखाना सुरू ही किया था कि कबुत्र ने बोला कि अब वो गोंसला बना लेगा उसने सब सीख लिया है सभी पक्सि ये सुनकर वापस चले गई अब कबुत्र ने गोंसला बनाना सुरू किया उसने एक तिन का इधर रखा, एक तिन का उधर, उसे समझ आया कि अभी वैक कुछ नहीं सिखा है, उसने फिर से पक्सियों को बुलाया, पक्सियों ने आकर फिर घोसला बनाना सुरू किया, अभी आधा घोसला बना ही था, कि कबुत्र जोर से चिलाया, तुम सब छोड़ दो, अब मैं समझ गया हूँ, यह कैसे बनेगा, इस बार पक्सियों को बहुत गुस्सा आया, सारे पक्सि तिन के वही छोड़ कर, चले गई, कबुत्र ने फिर कोसिस की, पर उससे घोसला नहीं बना, कबुत्र ने तीसरी बार पक्सियों को बुलाया, लेकिन इस बार एक भी पक्सि मदद के लिए नहीं आया, और आज तक कबुत्र को घोसला बनाना नहीं आया, गोतम बुद्जी की इस कहानी ने बताया है, कि हमें जो काम नहीं आता हो, उसे किसी की मदद से पूरी तरह सीख लेना चाहिए, जो काम नहीं आता हो, उसे जबर्दस्ती करने का दिखावा नहीं करना चाहिए, क्योंकि मदद करने वाला वैक्ती एक या दो बार तो आपकी मदद करेगा लेकिन हर बार नहीं इसलिए किसी की मदद का सम्मान करते हुए वै काम पूरी निष्टा के साथ सीखना चाहिए धन्यवाद